वह क्या घटना थी जब अचानक विवादित धांचे के नीचे भगवान श्री राम की मूर्ती अपने आप प्रकट हो गई जब सुबह लोगों ने देखा तो राम भक्तों की वहाँ पर भीर लग गई थी दोस्तों 500 सालों का लंबा सफर आज कहीं राम भक्तों के लिए सच ह की हुई थी और उसकी जगह मस्जिद बना दी गई आखिर 1528 से पहले वहाँ पर भगवान श्री राम का कैसा मंदिर हुआ करता था उसके बाद कैसे एक लंबी लड़ाई शुरू होती है जो 500 साल बाद आज जाकर जीत में बदल रही है यह 500 सालों का संगर्ष आखिर कैसे किया गया इनमें आखिर क्या-क्या घटनाएं हुई आज राम मंदिर के इतिहास के बारे में पूरा डिटेल में जान लेंगे इडियो शुरू करने से पहले कमेंट में जै श्री राम जरूर लिखें दोस्तों आयोध्या के अंदर भगवान श्री राम का मंदिर बन कर तियार हो चुका है इतना ही नहीं 22 जनवरी को यहाँ पर भगवान श्री राम की प्रान प्रतिष्ठा भी करवा दी जाएगी ये वो राम मंदिर है जिसकों बनते हुए देखना करोडों भारतियों का एक सपना था क्योंकि इसी जगह पर भगवान श्री राम का जन्म हुआ था और इसे पाने के लिए लगातार 500 सालों तक संगर्श करना पड़ा इन में से कई लोग तो ऐसे थे जिन्होंने पूरी ज अखिर क्या हुआ था उसके बारे में बहुत कम लोगों को पता है कहा जाता है कि उस समय अयोध्या पर सूरेवन्शियों कार आज कई वर्शों तक रहा था और यहीं पर श्री राम का जन्म राजा दश्रत के मेहल में हुआ कहते हैं कि भगवान श्री राम के जल समाधी लेने के पश्चात अयोध्या कुछ काल के लिए उजारसी हो गई थी लेकिन उनकी जन्म भूमी पर बना मेहल वैसे का वैसा ही था भगवान श्री राम के पुत्र कुष ने एक बार पून राजधानी अयोध्या का पुननिर्म हो गई थी तो कुछ राजाओं ने उन्हें ठीक भी करवाया था इस तरह समय बीतने के साथ साल आता है 1526 दिल्ली पर उस समय इबराहिम लोधी का राज था 21 अप्रेल 1526 को पानिपत के नजदीक इबराहिम लोधी को हराकर बाबर ने दिल्ली पर कबजा कर लिया उसके गया और ये घटना हिंदू लोगों के आस्था पर बहुत बड़ी चोट थी कहा जाता है कि बाबरी मस्जिद के बनने के काफी समय बाद जैपूर के राजा जैसिंग द्वितिये कोशीश करते हैं कि वो मस्जिद वाली जमीन वापस मिल जाए लेकिन उनकी कोशीश कुछ तो रंग नहीं ला पाई यह बात 1770 की है लेकिन उन्होंने इतना जरूर कर दिया था कि मस्जिद के पास ही एक राम चबूतरा बना देते हैं ताकि हिंदू वहा पर पूजा कर पाए कहा जाता है कि अकबर और जहांगीर के शासनकाल में हिंदों को यह भूमी एक चबूतरे के रूप से सौंप दी गई थी लेकिन इसके बाद एक बार फिर क्रूर शासक और अंगजेब ने अपने पूरवज बाबर के सपने को पूरा करते हुए यहां मस्जिद का निर्मान कर उसका नाम बाबरी मस्जिद रख दिया था चबूतरे होने की बात यूरोपिय जियोग्राफर जोसिफ टाइफिंधेलर ने भी कही थी 1776-1777 के बीच वह यहीं पर थे और उन्होंने अपनी रिपोर्ट में इस बात का जिक्र किया है कि वहा पर एक राम जी उत्रा था यह वह वक्त था जब मुसल्मान मस्जिद के अंदर नमाज पढ़ते थे और हिंदू बाहर चबूतरे पर पूजा किया करते थे मगर मंदर गिराए जाने के 250 साल बाद भी हिंदू इसे भूले नहीं थे यूं तो आयोध्या के अंदर भगवान श्री राम के हजारों मंदर थे मगर वो ये बात नहीं भूला पा रहे थे कि भगवान श्री राम के जन्मस्थान की जगह मंदर तोड़कर मस्जिद क्यों बना दी गई 1813 में हिंदूं की तरफ से दावा किया जाता है कि जीस जगह पर बाबरी मस्जिद को बनवाया गया था उसी जगह पर रामला का जन्म हुआ था मतलब की बाबरी मस्जिद में के उपर तीन गुमबद थे और इन गुमबदों के नीचे ही रामलाल के जन्म का मुख्य स्थान माना जाता है 1838 में ब्रिटिश सर्वेयर मौन्ट गोमेरी मार्टिन ने एक रिपोर्ट दी की मस्जिद में जो पिलर्स है वो मंदर से ही लिए गए है रिपोर्ट सामने आने के बाद काफी हंगामा हुआ सबसे पहले इसे लेकर लोगों में साल 1813 में दंगा भड़क उठा था जब भारत पर अंग्रेजों का शासन हुआ करता था और जिसके च्छ सालों बाद 1860 में अंग्रेजी प्रशासन ने विवादित जगह के आसपास मेहिंत रगुवरदास द्वारा चबूतरे पर मंदिर बनवाने की अदालत से मांग की मगर वो भी खारिज हो गई भले ही जैसे तैसे करके अंग्रेजों ने एक बार के लिए इस विवाद को शान्त करवा दिया लेकिन कई सालों बीतने के बाद इसका असली विवाद शु में आरोप लगाया कि किसी ने रात में चुपचाप मूर्तियां वहा रख दी जब यह बात बार फैली तो दोनों पक्षों के लोग वहा पर बड़ी तादाद में पहुंचने लगे जब विवाद ज्यादा हुआ तो यूपी सरकार ने मूर्तियां हटाने का आदेश दिया लेकिन जिला मजिस्ट्रेट केके नायर ने दंगों और हिंदूओं की भावनाओं के भड़कने के डर से इस आदेश को पूरा करने में असमर्थता जताई क्योंकि उन्होंने गवर्नमेंट से कह दिया कि अगर मूर्ति हटाई गई तो यहां पर इतनी ज्यादा भीर है वह बेकाबू हो सकती है सरकार ने इसे विवादित धांचा मानकर ताला लगवा दिया लेकिन फिर भी हिंदू और मुसल्मानों में आकरोश शांत नहीं हुआ साल 1950 में फैजाबाद सिविल कोर्ट में दो अरजी दाखिल की गई इसमें एक में रामलला की पूजा की इजाजत और दूसरे में विवादित धांचे में भगवान राम की मूर्ती रखे रहने की इजाजत मांगी गई बाद में भी लंबे टाइम तक मुसलिम पक्ष और हिंदू पक्ष दोनों की तरफ से लगातार अपनी अपनी कोशीश की गई साल 1961 में यूपी सुन्नी वक्फ बोर्ड ने अरजी दाखिल कर विवादित जगह से मूर्तियां हटाने की मांग की साल 1984 में विवादित धांचे की जगह मंदिर बनाने के लिए 1984 में विश्व हिंदू परिशद ने एक कमिटी गठित की और इसी के दो साल बाद साल 1986 यूसी पांडे की याचिका पर फैजाबाद के जिला जज केम पांडे ने एक फरवरी 1986 को हिंदूों को पूजा करने की इजाज़त देते हुए धांचे पर से ताला हटाने का आदेश दिया फिर वो दिन आता है जीस दिन बहुत बड़ी घटना होती है 6 दिसंबर 1992 को लाखों कारसेवक अयोध्या पहुंच जाते हैं इतने सारे लोग पहुंचने से वही हुआ जिसका लोगों को डर था लोग 11 बचकर 50 मिनट पर गुमबद पर चड़े और करीब सारे 4 बजे तक 3 धांचे गिरा दिये इस घटना के कुछ ही टाइम कारे करताओं को लेकर जा रही ट्रेन में गोधरा में आग लगा दी गई जिसमें 58 लोगों की मौत हो गई इसकी वजह से गुजरात में हुए दंगे में 2000 से ज्यादा लोग मारे गए मगर 1990 के दशक में जब केंदर में दोबारा भाजपा आई तो फिर से दोबारा हिंदू संगठन राम मंदिर आंदोलन को लेकर सक्रिय हो गए फिर देश में चल रहे सभी मामलों को एक जगह लाया गया बाद में इस मामले की जांच के लिए आर्कियोलोजिकल सर्वे आफ इंडिया को कहा गया ताकि यह पता चल सके कि उसे मस्जिद के नीचे आखिर पहले क्या A.S.I. ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि जीज जगह यह विवादित धांचा था उसके नीचे मिले अफशेशों से यह बात साबित होती है वहा पहले हिंडू मंदिर था और यह सरकार के सामने और कोर्ट के सामने सबसे बड़ा साइन्टिफिक प्रूफ था कि वाकई में उस विवादित जगह के नीचे भगवान श्रीराम का पहले मंदिर था साल 2010 में इलाहबाद हाई कोर्ट ने अपने फैसले में विवादित स्थल को सुनी वक्फ बोर्ड, रामलला विराजमान और निर्मोही अखाड़ा के बीच तीन बराबर बराबर हिस्सों में बांटने का आदेश दिया लेकिन साल 2011 में सुप्रीम कोर्ट ने अयोधिया विवा जमीन हिंदू पक्ष को मिली लेकिन इसी के साथ मस्जिद के लिए अलग से पांच एकर जमीन मुहिया कराने का आदेश दिया गया और आखिर कर वो वक्त आही गया जब 5 अगस्त 2020 को राम मंदिर का भूमी पूजन कारेक्रम किया गया और अब वह दिन भी आ गया है जब मं अखिर में सत्य की जीत हुई आप इसको लेकर क्या सोचते हैं अपनी राय कमेंट में जरूर दें